तो यहाँ पर जो कह रहा है ना कि तेल लीटर के हिसाब से बिकता है, चावल दाल किलो के हिसाब से बिकता है, तो बिकता है, कौन बेचता है इसका आता पता नहीं है। तो ये सेंटेंस जो है डायरेक्ट जो है पैसिव वॉइस में है। किसमें है बेटा? पैसिव वॉइस में है।
Good morning sir.
Good morning, good morning, sit down please. आज हम लोग बेटा बाई का प्रयोग पढ़ेंगे स्पोकन पॉइंट ऑफ व्यू से। क्या पढ़ेंगे?
By का
बाई का प्रयोग पढ़ेंगे स्पोकन पॉइंट ऑफ व्यू से। जब हम आप लोग को बताए थे कि बाई एक प्रीपोजिशन है तो उसका अलग हिंदी बताए थे। आज जान लीजिए कि बाई का हिंदी होता है बेटा के हिसाब से। क्या होता है?
के हिसाब
के हिसाब से। और बाई क्या है बेटा? एक प्रीपोजिशन है जिसका हिंदी होता है के हिसाब से।
के हिसाब।
कंसेप्ट क्लियर हो रहा है?
Yes sir.
हो रहा है ना? तो पहले हम लोग वर्ड बनाना सीखेंगे। क्या बनाना सीखेंगे?
Word
वर्ड बनाना सीखेंगे। एक मिनट में एक हजार, दो मिनट में दो हजार, तीन मिनट में तीन हजार, चार मिनट में चार हजार और पांच मिनट में पांच हजार।
पाँच हजार।
है ना गूगल? चलो बेटा, तो बाई का हिंदी क्या निकला बेटा?
के हिसाब से।
के हिसाब से। जैसे अगर हम कहें बेटा ऐसे कि बाई the KG, KG मतलब किलोग्राम, ओके?
किलोग्राम।
तो बाई the KG, समझिए इस चीज को, क्योंकि बाई का हिंदी क्या हो गया बेटा? के हिसाब से।
हिसाब से।
आ यहां पर द का प्रयोग होता है बेटा, क्या होता है? द का प्रयोग होता है। आ केजी माने किलो, समझ रहे हैं ना? तो बाई the KG मतलब
किलो के हिसाब
हाँ किलो के
के हिसाब से। हिसाब से।
हिसाब से। जैसे मान लो कि आप हिंदी बोल रहे हो कि चावल किलो के हिसाब से बिकता है, दाल किलो के हिसाब से बिकता है, आटा किलो के हिसाब से बिकता है और डीजल पेट्रोल लीटर के हिसाब से बिकता है। ठीक है, तो डीजल पेट्रोल के लिए क्या करोगे बेटा?
लीटर।
वेरी गुड, क्या कर देंगे?
By the litre.
by the, हाँ, तो बाई the litre मतलब लीटर के हिसाब से, अब बाई the KG माने किलो के हिसाब से। अगर हम यही कह दे बेटा कि बाई the
Unit.
मीटर,
मीटर के हिसाब से।
मीटर के हिसाब से क्या बिकता है?
कपड़ा।
हाँ, कपड़ा बिकता है। क्या बिकता है?
कपड़ा।
कपड़ा। तो कह रहे कि बाई द मीटर मतलब मीटर के हिसाब से।
के हिसाब से।
सेंटेंस बनाना बिल्कुल आसान हो जाएगा बेटा अगर वर्ड बनने लगेगा तो, ठीक है।
Yes sir.
तो बाई द मीटर मतलब मीटर के हिसाब से, बाई द लीटर, लीटर के हिसाब से, बाई द केजी, किलो के हिसाब से। अगर हम कह दे बेटा ऐसे कि बाई द डजन,
दर्जन के हिसाब से।
हाँ दर्जन के हिसाब से, दर्जन के हिसाब से क्या बिकता है?
हिसाब से। केला।
केला। आप लोग कभी ताजमहल देखने गए हो आगरा?
Yes sir.
आप ताजमहल के आसपास जाओगे ना तो वहां केला बिकता है किलो के हिसाब से, और हमने हमारे यहाँ केला कैसे बिकता है? दर्जन के हिसाब से। लेकिन ताजमहल के आसपास जाओगे ना केला खरीदने तो वहां किलो के हिसाब से बिकता है, ठीक है। चलो, तो बाई द दर्जन मतलब दर्जन के हिसाब से। अब हम ऐसे कहें बेटा कि बाई द हंड्रेड मतलब सैकड़ा के हिसाब से। बहुत सारी चीज है जो सैकड़ा के हिसाब से बिकते हैं, जैसे हाजीपुर का लीची है ना, तो हाजीपुर का लीची जो है सैकड़े के हिसाब से बिकता है ना। हमारे यहाँ भी लीची जो है सैकड़ों के हिसाब से बिकता है, केजी के हिसाब से भी बिकता है, लेकिन सैकड़ा के हिसाब से भी बिकता है। ओके, अगर हम ऐसे कह दे बेटा कि बाई द थाउजेंड, थाउजेंड माने हजार, मतलब हजार के हिसाब से, ठीक है।
Yes sir. हजार के हिसाब Yes
अगर यही हम कह दे बेटा कि बाई द पेयर, पेयर माने क्या होता है? पेयर माने जोड़ा, माने वो अकेले नहीं आएगा, जोड़ा में रहेगा।
जोड़ा।
जैसे चप्पल हो गया, जूता हो गया, समझ में आ रही है?
Yes sir.
या औरतें जो है कान में, हाँ ईयर रिंग, समझ में आ रही है? तो ये सब कैसे होता है? हाँ, हाँ पायल, पायल है ना, ठीक है ना।
Yes sir.
तो ये सब जोड़े के हिसाब से बिकता है, मतलब एक पीस नहीं मिलेगा, दो मिलेगा।
दो पीस मिलेगा।
तो उसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं? पेयर। तो बाई द पेयर मतलब जोड़ा के हिसाब से। समझ में आ रही है?
Yes sir.
Everybody understood the concept of making word?
Yes sir.
अब इस तरह से वर्ड बना सकते हैं कि नहीं बना सकते हैं?
Yes sir.
जब वर्ड बनने लगेगा तो इस पर सेंटेंस भी बनना आसान हो जाएगा। जैसे मैं हिंदी में बता रहा था आप लोग को, इस पर लीटर के हिसाब से कि डीजल पेट्रोल लीटर के हिसाब से बिकता है, लीची सैकड़ा के हिसाब से बिकता है, केला जो है दर्जन के हिसाब से बिकता है, ठीक है।
दर्जन के हिसाब
एक चीज़ यहाँ पर एक, एक वर्ड मैंने बनाया है बेटा, ध्यान दो तो आप लोग, जैसे बाई द थाउजेंड, हजार के हिसाब से, तो हजार के हिसाब से क्या बिकता है बताओ आप लोग?
पता चल पा रहा है किसी को नहीं? वेरी गुड। क्या बिकता है? ईंट बिकता है। हमारे यहाँ ईंट जो है हजार के हिसाब से बिकता है। समझ में आ रही है?
Yes sir.
चलो, तो अब कहना हुआ कि ईंट हजार के हिसाब से बिकता है और पायल, इयररिंग, जूता, चप्पल जोड़ा के हिसाब से बिकता है।
Earring.
इसमें बहुत सारे चीजें जो है आ सकता है, ठीक है।
Yes sir.
अब जो सेंटेंस मैं बोल रहा हूं हिंदी में, उसको english में कैसे बनाएंगे, इसके लिए थोड़ा सा आप लोग को कंसेप्ट समझना पड़ेगा वॉइस का। वॉइस समझते हैं ना?
Yes sir.
क्या वॉइस का कंसेप्ट सबको मालूम है ना? वॉइस दो होता है, एक एक्टिव है, एक्टिव Voice, एक पैसिव वॉइस, यानी कि एक्टिव और पैसिव।
Passive.
तो एक्टिव, एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट प्रधान होता है और पैसिव वॉइस में Object प्रधान होता है।
Object.
ऑब्जेक्ट जो है सर्वे सर्वा होता है। समझ में आ रही है? तो यहां पर जो कह रहा है ना कि तेल लीटर के हिसाब से बिकता है, चावल दाल किलो के हिसाब से बिकता है, तो बिकता है, कौन बेचता है इसका आता पता नहीं है। तो ये सेंटेंस जो है डायरेक्ट जो है पैसिव वॉइस में है। किसमें है बेटा?
Passive.
Passive voice में है। तो इसका स्ट्रक्चर लिख दे रहे हैं पहले पैसिव वॉइस का, ठीक है बेटा।
Yes sir.
तो ये जो सेंटेंसेस इस पर बनाएंगे पैसिव वॉइस पर, जो हम बोल रहे हैं, एक्टिव वॉइस पर भी बना सकते हैं नो डाउट।
Yes sir.
तो ऑब्जेक्ट लिखेंगे और सेंटेंस जिस टेंस में होगा उस टेंस के अनुसार क्या करेंगे बेटा, उसके अनुसार हम वर्ब लिखेंगे, ठीक है।
Plus.
चाहे वो एक्जुलरी वर्ब हो चाहे कोई कोई भी वर्ब हो, ठीक है ना। एक्जुलरी वर्ब भी यहां पर आता है, लेकिन उसके बाद क्या करेंगे बेटा, डॉट डॉट समझ लो, सेंटेंस देखो समझ में आने लगेगा ऑटोमेटिक। जैसे मैंने क्या बोला था बेटा कि कपड़ा जो है Metre के हिसाब से बिकता है, यहां पर पहला, पहला वर्ड है किलो के हिसाब से, ठीक है,
Meter. Yes sir.
Kilo के हिसाब से। तो किलो के हिसाब से क्या बिकता है बताओ तो आप लोग।
के हिसाब से बहुत कुछ बिकता है।
जैसे
चीनी, दाल, आटा,
चलो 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 चलो, चीनी जो है किलो के हिसाब से बिकता है, तो सेंटेंस बना डालो यहां पर बेटा कि the
The sugar.
Sugar, ठीक है ना। अब पैसिव वॉइस का पहला पहचान होता है बेटा कि इसमें जो है वर्ब का क्या रूप लगेगा, वर्ब का जो है हाँ थर्ड रूप लगेगा। तो कहेंगे कि the sugar, sugar is, अब बिकना यानी कि बेचना, बेचना का अंग्रेजी होता है सेल, और सेल का जो है थर्ड फॉर्म होता है सोल्ड। तो कहेंगे the sugar is
Sold by.
sold. इतना का हिंदी निकलेगा कि चीनी बिकता है, और कैसे बिकता है?
किलो के हिसाब
किलो के हिसाब से। तो कहेंगे हाँ बाय द केजी।
बाई के जी
अब इसका हिंदी क्या हुआ?
चीनी किलो के हिसाब से बिकता है।
चीनी किलो के हिसाब से बिकता है।
बिकता है।
ठीक है, चलिए सेकंड सेंटेंस देख लेते हैं बेटा।
Yes
कोई एक किस पर बनाया सेंटेंस, जल्दी बोलो आप लोग, किस पर आप लोगों को डिफिकल्ट लग रहा है?
thousand
अच्छा थाउजेंड, हजार वाला। चलो तो कहेंगे ऐसे कि द ब्रिक्स, ब्रिक माने होता है ईंट, तो ईंट को गिन सकते हैं ना, इसलिए यहां पर देखो एस लग गया, ठीक है ना। तो कहेंगे ब्रिक्स आर सोल्ड, इसका हिंदी क्या हुआ कि ईंट बिकता है, और कैसे बिकता है?
By the
हाँ by the
by the thousand thousand
thousand, मतलब हजार के हिसाब से।
हिसाब से।
The cloth is sold by the metre,
By the metre
कहेंगे the litchi is sold by the hundred, ear ring is sold by the pair.
hundred by the pair. Yes
समझ में आ रही है? Slippers are sold by the pair, shoes are sold by the pair. अब बताओ सेंटेंस बनाना आसान है या डिफिकल्ट है?
आसान है।
आसान है ना।
Yes sir.
तो अगर आपको लगता है ना कि वर्ड बनाना क्या है, आसान है, इजी है, तो इसके लिए क्या करना चाहिए आपको? मुझे फॉलो करना चाहिए।
Yes
क्या करना चाहिए? मुझे फॉलो करना चाहिए। और मैं मिलूंगा कहां पर?
English plus by Sanjeev Siwani.
English plus by Sanjeev Siwani. तो थोड़ा सा मैं अपना ऐप दिखा दूं। मेरे पास आने के दो रास्ते हैं। कितने रास्ते हैं? दो रास्ते हैं।
दो।
यूट्यूब से आ जाओ और नहीं तो मेरे ऐप से आ जाओ, है ना।
Yes sir.
यूट्यूब से आओगे तो English plus by Sanjeev Siwani को क्या करना होगा? सब्सक्राइब करना होगा। ऐप से अगर आते हो तो प्ले स्टोर पर जाकर इसको डाउनलोड करना होगा। एक और इंफॉर्मेशन दे दूं कि अगर आप यूट्यूब पर आओ और चाहे ऐप पर आओ, आपको कोर्स क्या मिलेगा? फैमिली पैक englishsikhe।
Family pack englishsikhe।
फैमिली का मतलब होता है बेटा परिवार, यानी कि पूरे परिवार के लिए व्यवस्था है कि पूरे परिवार के लोग english कैसे सीखेगा, चाहे वो स्टूडेंट्स हो, बिजनेसमैन हो, या नौकरी में हो, या english सीखकर विदेश जाना चाहता हो, या कॉम्पिटिटिव की तैयारी करता हो, रेलवे, एसएससी, बैंकिंग, एनडीए, कोई भी जनरल कंपटीशन की एग्जाम की तैयारी करता हो, सबकी english यहाँ पर पढ़ाई जाती है इस प्लेटफॉर्म पर।
हाँ।
ओके, और मैं हुआ Sanjeev Siwani, पेशे से राइटर। बहुत सारी पुस्तकें मैंने लिखी है english स्पोकन grammar और ट्रांसलेशन की। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, धारा प्रवाह अंग्रेजी बोलना सीखे, A B B C spoken plus grammar kit, five books zero to hero, पुस्तकें नहीं अंग्रेजी सिखाने का जादू है, ऑर्डर राइट नाउ और कंटेक्ट नंबर।
देखो यहाँ भी लिखा है फैमिली पैक englishsikhe, तो फैमिली पैक इसका भी नाम क्यों दिया गया है? क्योंकि पूरे फैमिली के लिए किताब इसमें अवेलेबल है, यानी कि पांच किताबें हैं।
पूरे
कितनी किताबें हैं?
फाइव
फाइव बुक्स, पूरे परिवार के लिए व्यवस्था है किताब की, और कोर्स की भी
पूरा परिवार।
पूरे परिवार के लिए। और यही नहीं, ये भी किताब मेरी ही लिखी हुई है, देख रहे हैं ना बेटा।
Yes sir.
और भी बहुत सारी किताबें हैं जो यहाँ पर है नहीं, एक यहाँ दिख रही है, है ना। तो कहने का मतलब क्या है कि ये मेरी अपनी थॉट है, अपना रिसर्च है कि वर्ड पर कमांड कैसे करेंगे, grammar पर कमांड कैसे करेंगे और स्मूथली english कैसे बोल लेंगे। इससे ज़्यादा हम लोग सीखेंगे अगले क्लास में। तब तक मैं लेना चाहूँगा एक छोटा सा ब्रेक। जय हिंद, जय भारत।
The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with English Plus by Sanjeev Siwani and make your spoken English dreams come true. Download the app now.